नमस्कार, स्वागत है आपका Cnews Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। दिल्ली आबकारी नीति मामले में करीब छह महीने बाद supreme court से मिली जमानत पर जेल से बाहर आए दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind kejriwal ने अपने एक बयान से पूरी सियासत में बवाल मचा दिया है। जी हां, सीएम केजरीवाल ने इस्तीफा देने का ऐलान कर दिया है। केजरीवाल ने रविवार को आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा, दो दिन बाद मैं मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने जा रहा हूं। जब तक जनता मुझे चुनकर दोबारा सीट पर नहीं भेजती, मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी पर नहीं बैठूंगा। देखा जाए तो ये फैसला भले ही सभी को सरप्राइज लग रहा हो, लेकिन ये उनकी सोची समझी रणनीति का हिस्सा है। केजरीवाल ने एक इस्तीफे से कई सियासी निशाना साधने का बड़ा दाव चला है। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। दिल्ली के सीएम Arvind kejriwal ने जब से इस्तीफे की घोषणा की है, उसके बाद से दिल्ली की सियासत गर्मा गई है। उन्होंने रविवार को पार्टी ऑफिस में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा था कि वह अगले दो दिन में दिल्ली के सीएम पद से इस्तीफा दे देंगे। इसके बाद से कयासों और सवालों का एक दौर सा चल पड़ा है। दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा? उन्होंने इस्तीफा तुरंत क्यों नहीं दिया? इसके लिए दो दिन का वक्त क्यों लिया? विधानसभा क्यों नहीं भंग की? ऐसे तमाम तरह के सवाल लोगों के जहन में घूम रहे हैं। बता दें, भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़े हुए अन्ना आंदोलन से आम आदमी पार्टी निकली है। Arvind kejriwal और उनकी पार्टी के लोग खुद को ईमानदार बताते रहे हैं। ऐसे में दिल्ली शराब नीति मामले को लेकर बीजेपी नेता लगातार आम आदमी पार्टी और केजरीवाल की छवि पर सवालिया निशान खड़े कर रही थी और केजरीवाल का इस्तीफा मांग रही थी। अब जब इस मामले में ED, CBI ने आम आदमी पार्टी के नेताओं समेत अन्य जितने भी लोगों को गिरफ्तार किया था, उनमें से ज्यादातर को कोर्ट से जमानत मिल चुकी है। ऐसे में आम आदमी पार्टी जनता के बीच ये परसेप्शन बनाने की कवायद में है कि शराब नीति से जुड़े मामले में कई झोल हैं और इस केस में नेताओं को फंसाने की कोशिश की गई है। Arvind kejriwal ने कहा कि मेरे पास मेरी ईमानदारी के अलावा कुछ और नहीं है। मेरे बैंक खाते खाली हैं। मैं आयकर विभाग के कमिश्नर की नौकरी छोड़कर झुग्गियों में रहा था। मेरे अंदर देश की सेवा करने का जुनून था। मुझे ना पद का लालच है और ना ही दौलत का लालच है। उन्होंने मांग करते हुए कहा कि दिल्ली का विधानसभा चुनाव अगले साल फरवरी में कराने के बजाय इसी साल नवंबर में महाराष्ट्र के चुनाव के साथ ही कराया जाए। जाहिर है आम आदमी पार्टी को अपना फायदा होने की उम्मीद दिख रही है। केजरीवाल के साथ-साथ manish sisodia ने भी अब चुनाव तक कोई पद ना लेने का निर्णय लिया है। इस तरह बीजेपी को भी अब नए सिरे से रणनीति बनानी पड़ेगी, क्योंकि वह अभी तक 2025 के लिहाज से चुनाव की प्लानिंग कर रही थी।
केजरीवाल अब महाराष्ट्र और झारखंड की सियासी तपिश के साथ दिल्ली का चुनाव करा लेना चाहते हैं, ताकि बीजेपी महाराष्ट्र जैसे राज्य में उलझी रहेगी और दिल्ली विधानसभा चुनाव पर उस तरफ फोकस नहीं कर सकेगी। इसका सियासी फायदा आम आदमी पार्टी को मिलेगा। केजरीवाल को यह लग रहा है कि उनके इस्तीफे से जनता के बीच एक अच्छा मैसेज जाएगा, जिसका दूरगामी लाभ उन्हें और आम आदमी पार्टी को मिलेगा। लेकिन देखना होगा कि यह फैसला क्या उनके लिए सियासी नैरेटिव सेट कर पाएगा या नहीं। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.